हेलो दोस्तों, रेलवे की तरफ से ऑफिशियली नोटिस जारी हुआ है जिसमें आपकी एग्ज़ाम डेट आ चुकी है। तो अब कैसे तैयारी करनी है, ऑफिशियली नोटिस है। चलिए देख लेते हैं किस किस का एग्ज़ाम डेट आ गया है और कैसे कम समय में तैयारी करनी है। तो सभी इस वीडियो में जानकारी मिलने वाली है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। और यहाँ पे देखेंगे, चाहे आपने ई एल पी का भरा हो, R P F S I, technician, J E, N T P C और भी अदर एग्ज़ाम्स, सभी की एग्ज़ाम डेट आ चुकी है। अब कम समय में कैसे तैयारी करनी है तो देख लेते हैं। पहले तो एग्ज़ाम पर कब हमारा एग्ज़ाम होने वाला है। तो ई एल पी की डेट आ गई है पच्चीस ग्यारह दो हज़ार चौबीस से उनतीस ग्यारह दो हज़ार चौबीस तक आपका C B T one exam होने वाला है। और यूपी मतलब यहाँ पे देखेंगे आर पी एफ एस आई इनकी दो बारह दो हज़ार चौबीस से पाँच बारह दो हज़ार चौबीस तक एग्ज़ाम होने वाला है। उसके बाद देखेंगे टेक्नीशियन की सोलह बारह दो हज़ार चौबीस से छब्बीस बारह दो हज़ार चौबीस तक यहाँ पे एग्ज़ाम होने वाला है। और जेई अदर एग्ज़ाम्स का छः बारह दो हज़ार चौबीस से तेरह बारह दो हज़ार चौबीस के बीच में एग्ज़ाम होने वाला है सी बी टी वन। तो अब कैसे तैयारी करनी है इतने कम समय में, और मैं आपको बता दूं यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन है, इसे भी आप देख लीजिए। उसके बाद आपको मैं तैयारी कैसे करनी है कम समय में ये आपको मैं बताने वाला हूँ। मैंने पहले कैसे एग्ज़ाम क्रैक किया था ये भी सब जानकारी देने वाला हूँ इस वीडियो में, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पे देखेंगे, यहाँ ऑफिशियली नोटिस आया है, ये सभी देख सकते हैं, कोई फेक नोटिस नहीं है। अब यहाँ पे देखेंगे link for view the exam city date and downloading of travelling other authority for S C S T candidate will be made live ten days prior to the exam date. तो मतलब जो एग्जाम डेट का समय आएगा उससे दस दिन पहले आपका ये सब एग्जाम सिटी ये सब आपको पहले ही दिखा दिया जाएगा। और यहाँ पे जो एस सी एस टी वालों के लिए ट्रैवलिंग अलाउंस मिल, मिल, वो मिलता है ट्रैवलिंग के लिए, तो वो भी आपको सब दस दिन पहले आपको जारी हो जाएगा। अब यहाँ पे देखेंगे downloading of e call letter for start ten day prior to exam date mention in the exam city and date estimation link. तो यहाँ पे देख सकते हैं, मतलब चार दिन पहले आपका एग्जाम डेट यहाँ पे जो डाउनलोड कर सकते हैं कॉल लेटर एग्जाम के लिए, वो आप चार दिन पहले कर सकते हैं एग्जाम डेट से, ठीक है। तो ये सब कर सकते हैं। और आप सभी ने आधार लिंक कर लिया होगा, बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन होगा आपका जो कि सेंटर पर किया जाएगा, तो वो उसके लिए मतलब आसान कर दिया है जो आपको आधार वेरीफाई किया होगा अपने फॉर्म भरते समय। अब यहाँ पे यही सब लिखा है। उसके बाद candidate are advise to refer only officially website. तो updated recruitment process please do not be miss by. तो यहाँ पे देख सकते हैं आप ऑफिशियली वेबसाइट पे चेक करते रहिएगा, कोई भी मतलब आपको मिस नहीं करनी इन्फॉर्मेशन है। अब यहाँ पे देखो be aware of tout who try to misguide candidate with fake promise of appointment. तो यहाँ पे उन्होंने कहा है कि मतलब मिसगाइड से बचते रहें, क्योंकि कोई भी फेक मतलब अपॉइंटमेंट देता है आपको तो उसे मतलब एक्सेप्ट मत करना कभी भी, क्योंकि फेक फेक इन्फॉर्मेशन के चक्कर में नहीं फंसना है आपको। ऑफिशियली जो भी होगा रेलवे की तरफ से होगा। अब यहाँ पे देखो तो यहाँ पर RRB selection are based on the computer based test और मेरिट, ठीक है। तो मतलब जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होता है उसी के आधार पर मेरिट होती है, कोई मतलब डायरेक्ट अपॉइंटमेंट नहीं होती है रेलवे की तरफ से। तो ये ध्यान रखना, किसी भी फेक मतलब उसकी जानकारी के चक्कर में मत आना, यही सब लिखा है। अब यहाँ पे हमें मतलब है कि हमें एग्जाम डेट आ गई है, अब तैयारी कैसे करें। चाहे आपने एएलपी का फॉर्म भरा हो, RPF SI, technician, JE और अदर एग्जाम्स। अब देखो बात आ जाती है rpf si की। तो rpf si का सिलेबस कुछ अलग है, मतलब इन इन तीनों एग्जाम से ALP, technician, JE others, इनसे तीनों से हटके है, थोड़ा सा थोड़ा सा हटके है। बाकी तो देखो सभी में पढ़ना है जी के जी एस, जी के जी एस सभी में कॉमन है, जी के और जी एस ये तीनों में कॉमन है, चारों में। अब चारों में कॉमन है तो मतलब अगर आपने देखो बहुत से स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने दो दो फॉर्म भरे हैं और हो सकता है तीन तीन फॉर्म भरे हैं। और जो टेक्निकल वाले बंदे हैं जैसे डिप्लोमा या आईटीआई वाले स्टूडेंट हैं, उनका क्या है कि एएलपी भी भरा है, टेक्नीशियन भी भरा है, जेई भी एग्जाम्स भरा है। और देखो एनटीपीसी में सभी कॉमन है, एनटीपीसी एग्जाम्स है जो कि अभी फॉर्म चालू हैं, तो उसका क्या है वो मतलब तीनों में चारों में कॉमन है, उससे सभी भरेंगे, ये तो निश्चित है। तो अब बात आ जाती है कैसे तैयारी करनी है इनकी। तो देखो मैं आपको बता दूं, पहले तो आपको सिलेबस को देखना चाहिए, ऑफिशियली जो सिलेबस है रेलवे का उसे सिलेबस को देखना चाहिए। जब तक आप सिलेबस को कंप्लीट नहीं कर लेते, ठीक है, सिलेबस को कंप्लीट नहीं कर सकते कर, कर लेते तब तक तब तक आप इसे सोचो मत कि एग्जाम क्रैक हो जाए, क्योंकि ना सिलेबस अगर कंप्लीट नहीं होता आपका तो उससे पहले आप प्रैक्टिस भी नहीं कर सकते, क्वेश्चन भी नहीं, मतलब देखो बात है ना, पहले सिलेबस ख़त्म करना चाहिए, सिलेबस ख़त्म करो पहले, उसके बाद ही आपको पहले सिलेबस देखने के बाद सिलेबस ख़त्म करो, सिलेबस ख़त्म करने के बाद प्रैक्टिस पे प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिस करनी है। और ना अभी से प्रैक्टिस चालू रखो सिलेबस के साथ साथ, सिलेबस को ख़त्म करते जाओ, टॉपिक वाइज ख़त्म करो, जी के जी एस पढ़ो, ठीक है, जी के जी एस, जी के जी एस और साइंस का बहुत अच्छा रोल रहता है रेलवे में, तो साइंस पे भी फोकस रखो, ठीक है। साइंस, मैथमेटिक्स, रीजनिंग, ये सब बस पढ़ना है, तीनों तीनों चारों कॉमन चीज़ें हैं, तो ये ना पढ़ना है आपको, बाकी एक्स्ट्रा ऐसा कुछ नहीं है। बाकी जैसे सी बी टी टू में, सी बी टी टू में सिलेबस चेंज हो जाता है, यहाँ से नया मोड आ जाता है सी बी टी टू में। सी बी टी टू में क्या होता है कि जैसे जेई वालों के लिए इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग आता है या फिर मैकेनिकल इंजीनियरिंग आता है, सिविल इंजीनियरिंग आता है, उनका अलग अलग फील्ड हो जाता है। टेक्नीशियन में भी ऐसा होता है, ई एल पी में भी ऐसा होगा। तो ना अब बात आती है यहाँ पे कि जो जी के जी एस है और यहाँ पे आपकी साइंस है और मैथमेटिक्स है, ये कैसे पढ़ें। तो मैं आपको बता दूँ, आप ना जस्ट टाइम टाइम डिवाइड कीजिए कि हमें डेली जी के जी एस, जी के और जी एस इससे टाइम देना है एक से दो घंटे, दो घंटे तो करीब दीजिएगा, क्योंकि जी के जी एस को अगर टाइम दो घंटे नहीं देते हैं तो इसका मतलब आप कहीं ना कहीं गलत जा रहे हैं। क्योंकि है ना, देखो मैथमेटिक्स और रीजनिंग, मैथमेटिक्स और रीजनिंग क्या है, ये चाहता है प्रैक्टिस।
ये जितना प्रैक्टिस करे होंगे आप तो उतना ही प्रैक्टिस से अच्छा होता है। अगर आपने पहले सिलेबस पढ़ लिया है मैथमेटिक्स का या रीजनिंग का, तो आप प्रैक्टिस पे प्रैक्टिस करते जाओ। अगर सिलेबस नहीं ख़त्म किया तो, तो देखो पहले सिलेबस ख़त्म करना होगा, तब उससे पहले आप नहीं सोच सकते प्रैक्टिस का। लेकिन हालांकि यह है कि आप कहीं ना कहीं देखो मैथमेटिक्स की तैयारी किसी न किसी एग्जाम्स के लिए कर रहे होते हैं, ऐसा तो नहीं फ्रेशर स्टूडेंट हो, फ्रेशर स्टूडेंट के लिए मतलब टॉपिक वाइज सिलेबस को पढ़ना ज़रूरी है, पहले सिलेबस पढ़ना होगा। अगर तुम आप पहले स्टार्टिंग में ही आप पहली बार एग्जाम का फॉर्म भरे हैं रेलवे एग्जाम्स का, तो अभी से सिलेबस को पहले टॉपिक वाइज ख़त्म कर लो, उसके बाद ना प्रैक्टिस पे प्रैक्टिस करना होगा आपको। और हाँ, previous year paper, previous year paper नहीं देखा है तो प्रीवियस ईयर पेपर ज़रूर देखें। अगर ए एल पी का एग्जाम देने जा रहे हैं तो ए एल पी का प्रीवियस ईयर पेपर देखें, आर पी एफ एस आई का देने जा रहे हैं तो आर पी एफ एस आई का प्रीवियस ईयर पेपर देखें। और भी देखो टेक्नीशियन जेई, ये सभी ना प्रीवियस ईयर पेपर देखना ज़रूरी है कि आप सिलेबस देख लेते हैं। सिलेबस में ना जो टॉपिक होते हैं कहीं ना कहीं कभी-कभी ऐसा लगता है कि ये क्वेश्चन नहीं पूछा गया था, अब ना वो कहाँ से आया। तो देखो सिलेबस में और प्रीवियस ईयर पेपर में यही तो फ़र्क होता है कि उसमें आपको क्लियरिटी दिखती है कि हमें पहले पुराने पेपर में इस तरह से क्वेश्चन पूछे गए थे और कहाँ कहाँ से क्वेश्चन बने हैं, कहाँ कहाँ से पूछे गए हैं, उससे ये आइडिया लग जाता सटीक। तो प्रीवियस ईयर पेपर को ज़रूर देख लें, उससे उसी के बाद आपके दिमाग में फिर सेट हो जाएगा किस तरीके से तैयारी करनी है, कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और हाँ, एक पेपर नहीं है तो आप ना सभी पेपर को को-, कोशिश करें देखने की पहले तो ना, उससे एकदम सटीक आइडिया हो जाएगा कहाँ कहाँ से क्वेश्चन पूछे गए थे, तो उससे अच्छा आइडिया लग जाता है तैयारी करने का। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा पहले प्रीवियस ईयर पेपर को ज़रूर देख लें। और ना मैंने रेलवे एग्जाम्स की तैयारी करा रहा हूँ, देखो N T P C, group D, J E, technician, किसी का भी ए एल पी, किसी का भी अगर देखना चाहें तो देखो मैथ और रीजनिंग और जी के जी एस, ये सब ना हमारी वीडियो सभी मिल जाएंगे आपको इसी चैनल पर, ज़रूर चेक करें और कंटिन्यू तैयारी करें, क्योंकि अब समय नहीं है और आपको सभी को पता है इतने कम समय में तैयारी करना बहुत ही मुश्किल है। और सभी एग्जाम एकदम शेड्यूल वाइज एकदम लग गए हैं, तो आपको देखो कॉमन है जिनके पास तीन तीन चार चार अपॉर्चुनिटी है सामने, और साथ ही साथ चारों का एग्जाम एक साथ होने वाला है, मतलब टाइम से लग गया है, तो आपको अभी से तैयारी कंटिन्यू कर देनी चाहिए, बिल्कुल भी समय नहीं गंवाना चाहिए। तो ध्यान दीजिएगा, इतना जल्दी तैयारी नहीं कर सकते, लेकिन हाँ अभी से करते हैं मेहनत तो हाँ कहीं ना कहीं आप सभी से आगे रहेंगे। तो लग जाएँ अभी तैयारी में। अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें। Thanks for watching my video.